विएवर्थ यह पांश मरले का अमेरिकन अर्किटेक्चर फड वे तक वे बना हुआ एक महल एक शानुब्रे technik कि अम्रे 10 प्रीम ड्रॉइंग एरिया इसने हैं इसलामगम फ्ट्रोइने प्ल्ाम को व्ढ कने ख़ाते है एक खमिल आते हैं Deshalb को एक American modern style के अंदर ये मजूद है FMC में 25 बाइ 50 इसका साइज है जो के elevation से लग रहा है कि ये 10 मरले का घर है सराउंडिंग में अगर आपको दिखा दूँ तो इसकी सराउंडिंग ही इसकी beauty है ये location जो है बहुत ही आउट क्लास है five floors है इस घर के जो के मैं आपको अंदर जाके दिखाऊंगा जो के बहुत ही यूनीक है फुली फंडिश है जिसकी प्राइस है सिर्फ और सिर्फ तीन करोड और पच्छिस लाक रुपे जैसे ही मैं बात करूं यहां से एंटर होने की तो बाहर आपको एक अइस तर्नल लाउन मिल रहा है जहांपे आप प्लांटेशन कर सकते हैं और मेरे साथ नहां आ घाइए तो आराम सिकून से एक से अधान आप यहां पारक कर सकते पर इसका रूफटॉप आपको मिल जाता है आएं लेकर चलू आपके इंदर और इसको दिखाते हैं अंडर से वाजट आज है मेरे साथ यह जलो जी बीउर्ट एंटर हो रहे हैं इस पांश मरले के मौडर्ण हाउस में और जैसे ही हम इसमें एंटर होते हैं तो आप देख सकते हैं क्या खूबसूरत नजारा आपको देखने को मिल रहा है यह सामने जो आपको इसका फ्लोटिंग लिविंग रूम मिल जाता है और इसका एक डबल हाइट के साथ एक आपको ब्रिज मिलता है जो के बेसिकली ब्रिज न जाती है आपको इसके लेफ साइट पे एक अमेरिकन थीम ड्राइंग स्पेस मिल जाती है जिसके कि मैं टाइल वर्क की बात करूं तो बहुत ही गलॉसी और बहुत ही यूनीक है और साथ ही यहां से आपको मिल रही है एक बिंडो जहां से आपको स्काय लाइट और संग गया है और दो फैंज हैं और जबर्दस किसम की इसकी पॉल सीलिंग है और लाइटिंग वर्क किया गया है यह अमेरिकन ड्राइंग से आपको सामने अप्रोच मिलती है इसके एक फ्लोटिंग लिविंग रूम की जो के दो पोड़िया धले लथो तो तो अनू लिविंग र ग्रास व्यू देती है सनलाइट देती है और वेंटिलेशन देती है अगर यहां से मैं आपको 360 व्यू दिखा दूँ पीछे गली भी है और यह है इसकी मीडिया वॉल यह चेक करें और यहां से आपको इसके डाइनिंग से डबल हाइट मिलती है और यह जबर्दस किसम का ल पूरा ड्राइंग सेटाब आजाता है अच्छा मैं आपको यहां से लेकर चलता हूँ इसके इस तरफ और यह बेसिकली इसका एक जबर्दस किसम का बैडरूम है यह इसका पाउडर रूम है मैं आपको निखाता चलू यह जबर्दस किसम का पाउडर रूम है जिसकी लाइ पांश मेले में आपने इतना बड़ा पाउदर रूम नहीं देखा होगा अब चाहें तो यहां पर अपनी वाशिंग मशीन लगा सकते हैं और बड़ा जबड़स सेटप इंस्टॉल कर सकते हैं और तो और मैं आपको खास बार बता दूँ इस बेडरूम में जाने से पहले कि इतनी जबड़स प्लेस है कि कोई खुशी गमी के टाइम पर आप इसको बहुत अच्छे तरीके से यूटिलाइज कर सकते हैं यह इसका लिविंग रूम है लिविंग रूम के उपर आपके पास यहां पर डाइनिंग प्लेस आ जाती है वह आपका किचन आ जाता है वह बहुत आउट क्लास मिल रहा है सामने इसकी बेड़ वाल है बहुत जबर्दस किसम की साथ शेंडल्स लटक रहे हैं लैंप लटक रहे हैं और मैं अगर आप उसका 360 दिखाया दूं तो बिल्कुल यहां पे आपकी मीडिया वाल है साथ में आपको इस साइट पे एक ड्रेसि इरिया है और यहां पे आपको मल जाती है इसकी वाड्रोब जहां आप उपने कपड़ पर रखते हैं बहुत ज्यादा स्पेस दे दी गई है पांच मेरले के लिहाज से इधर और यह बिसके बैक साइट पे रस्ता जाता है और यह जबर्दस किसम के लग्शुरियूस बाथ वैनिटी सेटप है वैनिटी मेरर है बहुत ही आउट प्लस वर्क किया गया है पांच मरले के अंदर और एक लेयर उपन करने पर पर एक और लेयर निकल आती है लाइक अनियन तो मैं आपको दिखाता हूँ यहां से जैसे हम बाइर निकलते हैं तो आप देख सकते हैं क्या सूरत तरीन आपको सामने वाल देखने को मिलती है और एक जबर्दस किसम का शैंडलियर मिलता है तो यह घर नहीं है यह महल है जिसने यह महल लेना है इस वीडियो को एंड तक देखे और हमें लाजमीं बताया कि यह आर्किटेक्चर आपको कैसा लगा यहां से हम उपर चल तो यह आपको यहां पर एक फॉल सीलिंग मिलती है सामने आपको मिल जाता है इसका डाइनिंग एरिया यहां पर आप अपना डाइनिंग टेबल रख सकते हैं जो कि आप अराम सिकून से यहां प्लेस कर सकते हैं अगर आप चाहते हैं कि आप यहां पर सनूकर टेबल रख ल जान्हार है आपको यहां से देखने को मिलते हैं आपके left side पे भी and then आपके right side पे भी तो बहुत ही जबधिस किसम का यह पच्शीष पच्चीस बैपचास पे घर बना दिया गया है यहां से मेंटे रोते इसके जबर्दस किसम के किचन में तो यहां पे आपको इसके अपर ग्राउंड फ्लोर पे यह एरिया आपको किचन मिल जाता है जहां पे आपका हुडन हॉब, वो कैबिनेट्स और सारा कुछ बना दिया गया, जैसे हम यहां से बाइर निकलते हैं तो बेसिकली हम खड़े में इसके अपर ग्राउंड फ्लोर के उपर और यहां से हम जा रहे हैं इसके फर्श फ्लोर के उपर जैसे हम यहां से उपर आते हैं तो यह जबर्दस किसम का एक राइट शेट पे fully furnished एक bedroom मिलता है, it's look like कि जैसे कि ये पूरा जो furnished house है ये दस मरले या इससे ज़ादा बड़े एरिये पे बना दिया गया है जैसे हम इसमें एंटर होते हैं तो जबर तस किसम का आपको एक bed wall और पूरा bed setup इंस्टॉल मिलता है सामने आपकी पूरी left to right और bottom to top आपको यहाँ पे wardrobe मिल जाती है dressing area मिल जाता है और यहाँ से जो class की चीज़ दिखती है कि दो windows है और वहाँ पे center में आपके आजाता है media wall और यहाँ से आपको देखने को मिलते है खुबसूरत तरीन नजार है क्योंकि ये घर जो है sunset यहाँ पे आप बैठे हो अपने partner के साथ और देख रहे हो एक खुबसूरत तरीन sunset यहाँ से आपको एक terrace की access मिल जाती है यहाँ बैठके आप चाय काफी भी कर सकते हैं और तो और साथ ही मैं अगर इदर आ जाँ तो आपको एक जबर्दस किसम का luxurious bathroom भी मिल जाता है इस पांच मिल लेगी अकानोडेशन में यह bottom to top इसमें टायर वर्क किया गया है उपर जबर्दस किसम की fall ceiling है यह मैं आपको दिखा दूँ wall hanging का mode है shower है और यहाँ पे आपको इसका मिल जाता है vanity setup पूरा जबर्दस किसम का यहां से मैं जो बाइर निकलता हूँ तो यह आप खुद बताएं कि क्या पांच मरले का घर लग रहा है यह आपको कनाल का एक खुबसूरत तरीन महल लग रहा है यहां से जी हम लेकर चलते हैं आपको इसके second floor की तरफ जो के basically first floor ही हम उसको कहेंगे यहां से आजाएं मेरे साथ जैसे हम यहां आते हैं तो यहां पे आपको two bedrooms मिल जाते हैं एक यह fully furnished bedroom मिलता है जो कि बहुत ही out class है जिसमें हम जैसे ही enter हो रहे होते हैं तो सामने आपको bed मिल जाता है bed wall मिल जाती है out class किसम की modern elegant fall ceiling वर्ग मिलता है और अगर मैं आपको इसका 360 view दिखा दूँ तो बहुत ही कमाल का सामने bathroom है यह एक चाय काफी करने के लिए separate रास्ता है या बाहर जाने का रास्ता है यहां आपको media wall मिल जाती है और तो और मैं अगर आपको इसकी दूसरी side से भी view चेक कराऊ तो वो मैं आपको दिखाता चलता हूँ यहां से अगर मैं आज हो तो सामने आपको पूरी bottom to top आपको मिल जाती है left to right wardrobes और साथ ही साथ यह dressing area भी आपको यहां पे मिल जाता है जबर्दस किसम का बहुत ही wide dressing area साथ ही साथ इस चेका का भी बहुत कमाल का यूटिलाइज किया गया कि यहां पे भी आपको water up से दी गई है अब यहां से मैं आपको दिखाता हूँ इसका जबर्दस किसम का bathroom यह इसका एक जबर्दस किसम का bathroom है जिसमें again बात करूं तो बड़े जबर्दस colors को यूज किया गया है ग्रे कलर है उपर light है concealed fan है जबर्दस किसम का wall hanging का mode है यहां पे आपको जबर्दस किसम का vanity setup vanity mirror मिल जाता है और अगर अभी तक आपने ऐसा घर नहीं देखा तो मुझे बताईएगा और अगर देखा है तब भी मुझे बताईएगा कि यह वीडियो आपको कैसी लगी और इस घर का जो विजट है वो शेडियूल करने के लिए अभी हमारे description पर दिये गए नंबर पर राप्ता करें जैसे हम यहां से एंटर होते हैं तो बहुत ही out class किसम का आपको एक और floating bed मिलता है और इसके पीछे tributine marble का यूज किया गया है बहुत ही out class किसम का और इसके उपर अगर मैं आपको दिखा दूँ बहुत ही जबर्दस किसम का false ceiling work है इसका मैं अगर आपको 360 view दिखा हूँ सामने media wall आपको मिल जाती है और यह वो रूम है जो आपने बच्चों के दे सकते है क्योंकि यहाँ पर आपको साथ ही इसका study room area भी मिल जाता है यहाँ पर वो study कर सकता है gaming कर सकता है laptop पर कोई office work कर सकता है whatever he want to do multi purpose area आपका बन जाता है उपर आपको ilmariya शilmariya मिल जाती है यहाँ से मैं अगर बात करूँ तो जबर्दस बात यह है कि यह जो आपको bathroom नजर आ रहा है बहुत ही wide है wall hanging का mode है shower area है यहाँ पर आपको जबर्दस किसम का vanity setup मिल जाता है vanity mirror मिल जाता है और यह एक area जो कि आपको बाहर की तरफ भी ले जाता है आपको बाद में जब आप आएंगे तो आपको दिखा देंगे और भी बहुत कुछ बाकी है इस गर में दिखाना मेरे साथ बने रही है आज है मैंसे उपर यह जा रहे है हम इसके rooftop पे क्योंकि इसके rooftop पे जो चीजे हैं इससे पहले आपने आज तक पांच मरने के घर में नहीं देखी होंगी यह जनाब हम एंटर हो चुके हैं एक जबर्दस किसम के rooftop पे जहां से आपको एक out class endless view आ रहा है क्योंकि यह घर का जो front है वो हमेशा के लिए open है और साथ में आपको यह margla hills को जो view है बहुत ही out class है यहां से हम इसके roof पे हैं अच्छा यह roof के भी three steps पे हैं एक step पे हम हैं अब second step पे हम जाते हैं तो यहां पे आप आराम से फैमिली के साथ बैठके चायशाय पी सकते हैं और हाँ इसके इलावा जो लोग view के शुकीन है बार्बी के शुकीन है उनके लिए level 3 बना दिया गया है यहां पे आप आराम सकून से इसको rooftop garden बनाएं बार्बी क्यू करें और enjoy करें इस घर को इसके मैं आपको 360 view दिखाता हूँ इसकी जो height है वो top height location पे यह बनावा है और उसके उपर से यह घर की सबसे ज़्यादा height होने की विए से आपको मिलता है यहां पे endless view इस घर की जो demand है वो है सिर्फ और सिर्फ 3 करोड 25 लाख फर पे आज इस घर को विजिट करने के लिए हमें contact करें 0-335-5777-997 पे और इस घर का विजिट schedule करें नेक्स वीडियो में मुलाइगात होती है तब तक के लिए अलाहाफिस